नमस्कार दूस्तों आप सभी का आपके अपने चानल में सुआगत हैं हरे द्वार से ही गंगा हो गई मेली सरकार वट लोगों को करने होंगे प्रयास गंगा नदी भारतिय जन्मानस की आस्था का जीवन्त प्रतीक है भारत में गंगा को मा की उपाधी से नवाजा गया है दार्मिक महत्व के साथ गंगा भारत की सबसे बड़ी नदी है यह नदी भारत के 11 राज्यों में भारत की आबादी के 40 प्रतिशत लोगों को पानी उपलब्द कराती है दूसरे शब्दों में गंगा भारत की जीवन रेखा है गंगोत्री से अवतरेत पावन गंगा आज दिन प्रतिदिन मेली होती जा रही है आज यहां दुनिया की छटी सबसे प्रदूशित नदी मानी जाती है गंगा को लेकर एंजीटी की टिपणी ने चिंता बढ़ा दी है एंजीटी ने कहा है कि अगर सिग्रेट के पैकेट पर स्वास्थे के लिए हानिकारक चेतावनी लिख सकते हैं तो प्रदूशित गंगा के पानी को लेकर ऐसा क्यों नहीं किया जा सकता है प्रदूशन को लेकर ट्रिब्यूनल ने नाराजगी जताते हुए यह भी कहा कि हरिद्वार और उनाव के बीच गंगा नदी का पानी पीने और स्नान करने के लिए उप्योक नहीं है एनजीटी ने कहा कि लोग गंगा का पानी पीते और उसमें स्नान करते हैं बिना यह जानते हुए कि यह उनके स्वास्थ पर प्रतिकूल प्रभाव डाल सकता है हरिद्वार में भी गंगा हुई मैली चुंकी गंगा गंगोतरी से ही निकलती है इसलिए माना जाता है कि हरिद्वार में गंगा शुद्ध होंगी लेकिन अब ऐसा नहीं है गंगा जल हरिद्वार में भी काफी दूशित हो चुका है हरी द्वार में गंगा की हालत इतनी बुरी है कि तमाम नाले सीधे गंगा में जा रहे हैं राज्य मेत्रिवेंद्र सरकार आने के बाद गंगा को तवज्जो देते हुए करे गंगा भक्त परिशद का गठन करें जो गंगा जी और केवल गंगा जी के हित में काम करने की शपत लें प्रस्तावित अधिनियम ड्रॉफी 2012 पर तोरंत संसत द्वारा चर्चा करा कर पास है अपनी राय हमें कमेंट करके जरूर बताएं और अगर यह नूज आपको अच्छी लगी हो तो हमें सब्सक्राइब करना ना भूले